हेलो एवरीवन, मैं पल्लवी एक बार फिर से आप सारे लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल Aspirants Live में। इससे पहले की क्लास में हम लोगों ने देखा था साइंस के कुछ ऐसे क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बीच में आपकी एक दिन क्लासेस नहीं आई थी क्योंकि आप लोगों का जो रिस्पॉन्स है ना उस तरीके से मिल नहीं रहा था, लेकिन फिर मैं आज सोची चलो लेके आती हूँ साइंस की क्लासेस, तो मैं आज फिर से साइंस की क्लासेस लेके आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले सवाल से। प्रैक्टिस सेट टू है आज साइंस का, आज से हम लोग इसको कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। पीडीएफ के लिए जो है आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है और कमेंट पिन में आपको लिंक जो है वो वहां पे आपको मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले सवाल से। हमारा पहला सवाल है कि रसायन उद्योग में कौन सा तेजाब जो है आपका मूल रासायनिक माना जाता है, ठीक है। रसायन उद्योग में जो है आपका कौन सा ऐसा तेजाब है जो क्या माना जाता है, मूल रासायनिक माना जाता है। H two C O three, H N O three, H two S O four या फिर एच सी एल, ठीक है। तो रसायन उद्योग में जो है आपका H two S O four को जो है तेजाब का मूल माना जाता है, ठीक है। यह जो है आपका सल्फ्यूरिक अम्ल है, क्या है, हम इसे कह सकते हैं यह सल्फ्यूरिक अम्ल है, जिसे जो है पेट्रोलियम में मिला के या फिर विस्फोट के लिए जो है इसे तैयार किया जाता है। इसका उपयोग कहाँ किया जाता है, तो पेट्रोलियम में किया जाता है। उसके बाद क्या होता है कि शोधन में, मतलब कि पेट्रोलियम के शोधन में और आपका विस्फोट में जो है, विस्फोट कोई चीज का विस्फोट हो बनाने में किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि फ्यूज का सिद्धांत है, फ्यूज का जो सिद्धांत है वह क्या है, ठीक है। विद्युत का रासायनिक प्रभाव, विद्युत का यांत्रिक प्रभाव, विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव या फिर विद्युत का चुंबकीय प्रभाव। तो फ्यूज का जो सिद्धांत है वह विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव, यानी ऑप्शन सी आपका क्या हो गया, इसका राइट आंसर हो गया। क्या हो गया ऑप्शन सी इसका, ऑप्शन सी जो है आपका इसका राइट आंसर हो गया। यह जो है आपका टीन और सीसा की मिश्र धातु से है। किससे बना होता है यह आपका, टीन और सीसा की जो है मिश्र धातु से ये बना होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, दूरदृष्टि निवारण के लिए काम में लेते हैं, ठीक है। दूरदृष्टि निवारण के लिए जो ऐसा कौन सा लेंस है या फिर दर्पण है जिसे हम यूज करते हैं, ठीक। ऑप्शन है आपका अवतल लेंस, उत्तल दर्पण, उत्तल लेंस या फिर अवतल दर्पण। आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया, उत्तल लेंस। तो हम पहले देखेंगे दृष्टि दोष। दृष्टि दोष आपके कितने प्रकार के होते हैं, एक दूर दृष्टि दोष, दोष होता है और एक निकट दृष्टि दोष होता है। दूर दृष्टि दोष देखिए this opposite होता है। अगर बचपन में आप लोगों ने पढ़ा होगा तो आता होगा दिमाग में ये दूर दृष्टि यानी दूर की वस्तु ना दिखाई दे, निकट दृष्टि दोष यानी कि निकट की वस्तु नहीं दिखाई दे, लेकिन इसका अपोजिट है। जिन लोगों को दूर दृष्टि दोष है उन्हें दूर की वस्तु जो है वो बहुत ही आसानी से दिखाई देती है और निकट की वस्तु जो है वो दिखाई नहीं देती। निकट दृष्टि दोष में भी आपका यही है कि निकट की वस्तु जो है वो इजिली दिखाई देती है और इसमें जो है आपकी दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती है। तो दूर दृष्टि मतलब आपका क्वेश्चन है कि दूरदृष्टि निवारण के लिए काम में लेते हैं। तो अगर जिन्हें दूरदृष्टि है तो वो अगर उनके अगर बोला जाए तो चश्मा दिया जाए या फिर कोई लेंस लगाया जाए तो कौन सा उस लेंस में जो काम करेगा वो कौन सा होगा? उत्तल लेंस होगा, ठीक है। क्या होगा? उत्तल लेंस होगा। अब इस लेंस का काम क्या होता है? इसे हम अभिसारी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अभिसारी लेंस की तरह यह काम करता है तथा यह क्या करता है ना कि किरणों को, यानी कि दूर की जब आपकी वस्तु दिखाई नहीं देती है तो आप देखने के लिए जो किरणों को होता है उसे सिकोड़ कर क्या करता है, आपके रेटिना तक पहुंचाता है। और जैसे ही ये रेटिना तक पहुंचाता है तो इससे क्या होता है कि आपको दूर की वस्तु जो है वो क्लियर दिखाई देती है, ठीक है। समझ में आया? चलिए आगे देखते हैं। आगे है कि धोने का सोडा का रासायनिक सूत्र है। धोने का सोडा, अब धोने का सोडा क्या होता है, यानी कपड़ा धोने का साबुन, इसका जो है रासायनिक सूत्र क्या है? NaOH, Na2CO3, NaHCO3 या फिर CaOH2, ठीक है। तो धोने का जो सोडा होता है इसका आपका रासायनिक सूत्र हो गया Na2CO3। क्या हो गया? Na2CO3, यानी ऑप्शन बी जो है आपका इसका राइट आंसर हो गया। इसमें इसे हम सोडियम कार्बोनेट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सोडियम कार्बोनेट भी कहते हैं। किसे? धोने के सोडा को। यह जल में थोड़ी मात्रा में विलय होता है और क्या होता है, ये क्षारीय होता है। क्या होता है? थोड़ी मात्रा में अगर हम इसे जल में घोलते हैं तो ये थोड़ी मात्रा में विलय होता है, मतलब कि पूर्ण तरीके से यह विलय नहीं होता है। और इसमें जो क्षारीय, यानी कि जब भी हम किसी भी धोने के, चाहे हम साबुन ले लें या फिर सर्फ ले लें, कुछ भी ले लें या फिर लिक्विड कोई ले लें, तो देखते होंगे जब हम उसे घोलते हैं तो उसमें झाग बनता है, यानी कि क्षारीय होता है ये, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं कि कुछ दिनों के बाद पीतल और कांच की मूर्तियां हरी हो जाती हैं, इसका कारण क्या है? कुछ दिनों के बाद जो है आपकी पीतल और कांच की मूर्तियां ये क्या हो जाती हैं आपकी, मतलब हरी हो जाती है, ठीक है। तो क्यों हो जाती है, इसका कारण क्या है, क्यों हो जाती है हरी? अब घर में आपके पीतल के बर्तन होंगे, अब बर्तन छोड़ दो आप, दिया होगा, दिया को भी अगर देखा जाए पीतल हो या फिर आपको कांच हो, ठीक है, देखा जाए तो क्या होता है कि अगर आप उसे रख दो, यूज में नहीं लाओ या फिर यूज में ला रहे हो और अगर उसे आप अच्छे से साफ नहीं करोगे तो ग्रीन ग्रीन हो जाता है। तो वो क्यों हो जाता है, किस वजह से हो जाता है, ठीक है। संक्षारण के वजह से, ऑक्सीकरण, अपक्षरण या फिर अपघटन यानी क्षरण। तो संक्षारण की वजह से। ऑप्शन ए आपका क्या हो गया, इसका राइट आंसर हो गया, ठीक है। क्या हो गया, ऑप्शन ए आपका इसका राइट आंसर हो गया। इससे क्या होता है, धातु का जो क्षय एवं ह्रास होने लगता है, मतलब कि उसकी अगर हम कोई दीप लाए या फिर कोई बर्तन है, अगर हम उसे यूज में रखें तो ठीक है, अगर नहीं रखते तो क्या होता है, उसका क्षय होने लगता है। उसकी जो अगर हम बोले किसी भी बर्तन का उम्र बोल लें या फिर आयु बोल लें, कि हर चीज का होता है ना, स्टील का ही बर्तन ले लो आप, अगर आप रखे रखे उसे यूज नहीं करते तो वो फूट जाता है, क्रैक हो जाता है। इसी तरह आपके इसमें भी क्या होता है, इसका क्षय और ह्रास होने लगता है।
ठीक है, निम्न में से कौन सा धातु अर्धचालक की तरह ट्रांजिस्टर में प्रयोग होती है? तांबा, जर्मेनियम, ग्रेफाइट या फिर चांदी। ठीक है, कौन सा जो है इसमें प्रयोग होता है? तो जर्मेनियम। कौन सा? जर्मेनियम। ऑप्शन बी आपका क्या हो गया इसका राइट हो, आंसर हो गया। अर्धचालक की तरह ट्रांजिस्टर में प्रयोग होता है। किसकी तरह? अर्धचालक की तरह। ठीक है, इसका गलनांक और क्वथनांक देखें तो 938 और क्वथनांक आपका 272, ठीक है, डिग्री सेल्सियस होता है। चलिए आगे है आपका कि डैश आसपास से ध्वनि को एकत्रित करता है। डैश जो है आपके क्या करता है? आसपास से जो है आपके ध्वनि को एकत्रित करता है। कान का पर्दा, कर्णावर्त यानी कोचलिया, कर्णपाली यानी पिन्ना या फिर श्रवण तंत्रिका। तो आसपास से जो ध्वनि को एकत्रित करता है वह कर्णपाली है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है आपका कि प्रकाश वर्ष निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? प्रकाश वर्ष जो है वह निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ध्वनि से, दूरी से, गति से या फिर मौसम से? तो प्रकाश वर्ष जो है आपका दूरी से संबंधित है। किससे संबंधित है? दूरी से संबंधित है, यानी ऑप्शन बी आपका क्या हो गया इसका राइट आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मोबाइल फोन, फैक्स, इंटरनेट आदि जनसंचार के किस साधन के अंतर्गत आते हैं? ये जो है आपके किस साधन के अंतर्गत आते हैं? विद्युत संचार के साधन, मुद्रित संचार के साधन, दृश्य श्राव्य संचार के साधन, इनमें से कोई नहीं। देखिए क्या है, मोबाइल फोन, फैक्स और इंटरनेट। तो मुद्रित संचार के साधन से तो आते नहीं है, दृश्य से भी नहीं आते, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि इसका आपका विद्युत संचार के साधन से ये आते हैं। तो ऑप्शन ए आपका क्या हो गया इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, खाना बनाने में प्रयोग की जाने वाली गैस मुख्यतः है। खाना बनाने में जो आपका प्रयोग किया जाता है वह गैस कौन सा है? Carbon dioxide, carbon monoxide, methane या फिर नाइट्रोजन व ऑक्सीजन गैस मिश्रण। तो खाना बनाने में अगर ये प्रयोग किया जाता है तो वो आपका मीथेन है। कौन सा है? मीथेन है। तो ऑप्शन सी आपका क्या हो गया इसका राइट आंसर हो गया। ठीक है, एलपीजी जो है आपका, एलपीजी जिसे हम कहते हैं उसमें प्रोपेन और ब्यूटेन होता है। क्या होता है? प्रोपेन और ब्यूटेन का मिश्रण है। ईंधन गैस के रूप में जो है मीथेन की ही प्रयोग होती है। इसमें तो आप ये जो है आपका ना तो रंग, इसमें जो है ना तो रंग होता है, ना गंध होता है, ना स्वाद होता है, यानी ये रंगहीन, गंधहीन और स्वादहीन होता है। ठीक है, कौन सा गैस? तो मीथेन गैस, इसे हम ईंधन गैस के रूप में जानते हैं। एलपीजी में आपका क्या होता है? तो प्रोपे, प्रोपेन और ब्यूटेन का मिश्रण होता है। ठीक है, यह गैस जो है अधिकार कहाँ, अधिकतर कहाँ पाई जाती है? तो दलदली जगहों में पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? दलदली जगहों में जो है यह गैस अधिकतर पाई जाती है, जिससे इस, जिसके कारण इसे हम क्या कहते हैं? मार्श गैस भी कहते हैं। क्या कहते हैं? जिसके कारण इसे हम मार्श गैस भी कहते हैं।
चलिए आगे है आपका कि जो बच्चे bihar daroga की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये बैच है डबल स्टार बैच, जिसमें आपको topic wise class, topic wise notes, daily classes, e book plus दस हजार एमसीक्यू का पीडीएफ, इसमें जो है आपको ये सारी चीजें मिलेंगी। जो बच्चे बिहार सिविल कोर्ट क्लर्क और प्यून की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यह, यह, यह रिवीजन बैच, जिसमें उन लोगों को पीटी और मेंस की जो है रिकॉर्डेड क्लास जो कि ऐप पे आपका अवेलेबल है, प्लस दस हजार प्लस एमसीक्यू का जो है वो भी आपके ऐप पे अवेलेबल है। साथ में इंटरव्यू के टाइम जो है जो ये कोर्स लेते हैं उनके लिए एक स्पेशल डिस्काउंट है। ऐप का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ मिलेगा या फिर आपका कमेंट में पिन किया होगा, वहां से आप जाके ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। और जो बच्चे अगर ये कोर्स लेना नहीं चाहते हैं, चाहते हैं सिर्फ मैं वो दस हजार का पीडीएफ लूँ, तो वो भी आपके ऐप पे अवेलेबल है, आप वहां से जाके उसे भी परचेज कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।